नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल सिंह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Mission Gyan के सीटी के इस प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं दोस्तों? I hope एकदम बढ़िया, मजे में और झक्कास। तो बच्चों आज अपन लेके आए Average का लास्ट पार्ट, जहां अपन पढ़ेंगे क्रिकेट बेस्ड क्वेश्चन। और ऐसा अप्रोच आपने कहीं नहीं देखा होगा, आज से पहले आपने कभी इस, इन क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व नहीं किया होगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। आ जाइए साहब, पहला क्वेश्चन जो आपसे कहना चाह रहा है, क्या कहना चाह रहा है? एक बल्लेबाज 10 पारियों का औसत 60 रन है, 11वीं पारी में कितने रन बनाए कि उसका Average 62 हो जाए। आपसे कहना चाह रहा है कि वो 11वीं पारी में कितने रन बनाए उसका Average 62 हो जाए। पहले कितना था? 60, यानी 11वीं पारी में उसको हर एक मैच में दो दो रन ज़्यादा बनाने पड़ेंगे, तभी उसका Average कितना होगा, दो ज़्यादा होगा, 60 से 62 होगा। तो देखो ग्या-, 10वीं पारी तक उसने 60 रन बनाए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसको 11वीं पारी में कितने रन बनाना पड़ेंगे? हर एक मैच में दो दो रन ज़्यादा बनाने पड़ेंगे, तभी जाके उसका Average 2 से इंक्रीज होगा। हाँ या ना, समझते हो इस बात को? तो जब समझते हो, आप इतने समझदार हो, तो इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था। क्या करना था? देखो ये 60 हो गया, ठीक है, 10 पारियों तक। 11वीं पारी में उसको कितने रन बनाने पड़ेंगे? हर एक मैच में दो दो रन ज़्यादा, तो 11 इंटू दो कर दिया, 22 कर दिया। तो 11वीं पारी में उसको कितने रन बनाने पड़ेंगे? 60 तो बना ही रहा था Average से, और उसको Average 2 ज़्यादा करना है तो उसको 22 रन एक्स्ट्रा भी बनाने पड़ेंगे। तो कितने रन हो गए आप बोलोगे सर 82। ये सेम वही क्वेश्चन है जब आपने रिप्लेसमेंट वाले क्वेश्चंस किए थे, कोई आया कोई गया, वही वाला कंसेप्ट है। क्लियर है? चलिए साहब एक और क्वेश्चन करते हैं, शानदार। आ जाइए कि एक बल्लेबाज 15वीं पारी में 92 रन बनाता है, जिससे उसका औसत में 4 रन की इंक्रीज होता है। 15वीं पारी के बाद उसका Average क्या है? देखो साहब, अब ये एक बार मैं आपको बेसिक से बताता हूँ, फिर मैं आपको मेरा वाला तरीका बताऊंगा कि कैसे करना है। एक चीज़ बताओ, 15वीं पारी में उसने 92 रन बनाए, ठीक है, तो 14 पारी तक मैं लेके चलता हूँ एक बार कि 14 पारी तक उसका Average क्या रहा मुझे पता नहीं, तो मैंने 14 पारी तक जो Average है वो कितना मान लिया, एक्स मान लिया। तो 14 पारी तक जो उसके रन हो गए वो कितने हो गए? आप बोलोगे सर 14x हो गए, हाँ या ना? आप बोलोगे सर एकदम सही बात है, बिल्कुल होंगे। अब दूसरी चीज़ उसने क्या कह रहा है कि जैसे उसने 15 पारी में 92 रन बनाए तो उसका Average कितना हो रहा है, पहले से 4 इंक्रीज हो रहा है। तो एक चीज़ बताना, पहले अगर उसके रन 14x थे, ठीक है, और नेक्स्ट 15वीं पारी में उसने कितने रन बना दिए, 92 रन बना दिए, तो ये क्या अब प्रेजेंट वाले रन आ गए क्या टोटल? आप बोलोगे सर बिल्कुल आ गए टोटल। अब दूसरी कंडीशन देखो, उसका Average कितना हो रहा है, एक्स प्लस फोर हो रहा है। ये कब हो रहा है, जब फिफ्टींथवीं पारी में वो कितने रन बना रहा है? आप बोलोगे सर एक्स कुछ 92 रन बनाए, जैसे उसका Average कितना हो गया, एक्स प्लस फोर से इंक्रीज हो गया। क्यों हुआ? क्योंकि उसने 92 रन बनाए। तो बताओ अगर मैं इनको मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या ये प्रेजेंट वाला टोटल आ जाएगा, क्योंकि Average से कितना बढ़ रहा है, 4 बढ़ रहा है। तो साहब करो कैलकुलेशन, फोर्टीन एक्स प्लस नाइन्टी टू, इधर देखो कितना हो गया फिफ्टीन एक्स प्लस इधर कितना हो गया सिक्सटी हो गया, हाँ या ना। अब देखो फोर्टीन एक्स उधर चला जाएगा माइनस में हो जाएगा, इधर कितना बचेगा एक्स बचेगा, ये सिक्सटी इधर चला जाएगा माइनस में हो जाएगा, कितना बचेगा थर्टी टू बचेगा। अब ये एक्स क्या है, हम एक्स को क्या मान के कई बार गलती कर देते हैं, एक्स को हमारा फाइनल आंसर मान लेते हैं। उसने क्या पूछा है पंद्रहवीं पारी के बाद, और ये हमने एक्स क्या माना था चौदहवीं पारी तक Average, तो आपसे पंद्रहवीं पारी के बाद का Average पूछा है, तो पंद्रहवीं पारी के बाद Average में कितना इंक्रीज हो रहा है, फोर का इंक्रीज हो रहा है। तो आपको अगर फिफ्टीनवीं पारी का Average निकालना है तो कितना हो जाएगा थर्टी टू तो फोर्टीन तक है, फोर का इंक्रीज कर दिया तो आंसर कितना आ गया थर्टी सिक्स। क्लियर कहानी समझ में आ गया, आप बोलोगे सर आ गया, लेकिन क्या इतनी रामायण करके आएंगे क्या अपन एग्जाम में, फिर क्या मतलब रहा आप यहाँ पढ़ रहे हो, हैं। हमें क्या करना है देखना, फिफ्टीन पारी में वो नाइन्टी टू रन बना रहा है, ठीक है साहब, फिफ्टीनवीं पारी में वो नाइन्टी टू रन बना रहा है, बनाने तो बहुत अच्छी बात है। उसका Average कितना बढ़ रहा है, चार से बढ़ रहा है, तो हर एक पारी में चार से बढ़ रहा है। आप बोलोगे सर बढ़ रहा है, तो पंद्रह पारी उसने खेल ली, पंद्रह इनिंग खेल ली, हर एक का Average चार से बढ़ाओ, फिफ्टीन इंटू फोर किया यानी कितना आया, आप बोलोगे सर सिक्सटी आ गया। कितना आ गया, सिक्सटी आ गया। अब एक चीज़ ध्यान रखना, ये क्या है फिफ्टीनवीं पारी के रन है, अगर मैं उसका Average सिक्सटी से माइनस कर दूं, अगर जो उसका चार चार से Average बढ़ा था मैं उसको माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, मेरे पास आ जाएगा आपके पास कि फोर्टीनवीं पारी तक का उसका Average कितना था, क्योंकि इसी सिक्सटी की वजह से तो बढ़ रहा है। अगर मैं सिक्सटी को माइनस कर दूंगा तो मेरे पास Average आ जाएगा कौन सा, जस्ट उससे पहली वाली इनिंग्स तक का। तो बताओ इन दोनों को माइनस किया कितना Average आया, आप बोलोगे सर थर्टी टू आ गया। ये Average कौन सा है बच्चों, ये Average है फिफ्टीनवीं पारी से जस्ट पहले का, यानी फोर्टीनवीं पारी तक का Average है। लेकिन आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है कि फिफ्टीन पारी के बाद Average क्या होगा, तो देखो कितना का इंक्रीज हो रहा है, फोर का, कितना आंसर आ गया thirty two plus four thirty six. Question को ऐसे करना ज़्यादा आसान है बजाय ऐसे करने से। चुटकियों में क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं। विराट पच्चीसवें मैच में सौ रन बनाता है, वेरी गुड। उससे उसके रन का जो Average है पर मैच वन पॉइंट फोर इंक्रीज हो गया। ट्वेंटी फिफ्थवें मैच से पहले उसका Average क्या था, देखना साहब। सबसे पहले बताओ कितने रन बना रहा है, सौ रन बना रहा है, कौन से मैच में, ट्वेंटी फिफ्थवें मैच में हंड्रेड रन बना रहा है, कोई बात नहीं। Average कितना इंक्रीज हो रहा है, वन पॉइंट फोर, हर मैच का वन पॉइंट फोर इंक्रीज हो रहा है। तो कितने मैच खेले उसने, ट्वेंटी फाइव मैच खेले, ट्वेंटी फाइव का वन पॉइंट फोर इंक्रीज करेंगे कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव इंटू वन पॉइंट फोर किया कितना आया, थर्टी फाइव आया। इसको विदाउट पेन विदाउट पेपर करते हैं तो देखो रन कितने बनाए ट्वेंटी फाइव में, हंड्रेड रन। अगर मैं उसका जो टोटल आया उसको माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, Average आ जाएगा कौन से मैच तक का, आपके मैच आ जाएगा ट्वेंटी फाइव मैच से पहले वाले मैच तक का Average आ जाएगा। तो हंड्रेड में से थर्टी फाइव माइनस किया सिक्सटी फाइव आ गया। अब आपसे क्वेश्चन ने क्या पूछा वो ध्यान रखना, अगर आपसे पूछा ट्वेंटी फाइव मैच के बाद का Average तो अपन क्या करते थे वन पॉइंट फोर ऐड करते थे, लेकिन उसने हमसे क्या पूछा है ट्वेंटी फाइव मैच से पहले का Average, तो हमारा कितना आ गया sixty five, without pen without paper. चलो क्या किया देखो इधर, ये हो गया हंड्रेड हंड्रेड में से मैंने क्या माइनस किया, देखो twenty five into one point four करेंगे ना बच्चों तब कितना आएगा, आप बोलोगे सर थर्टी फाइव आएगा। इसको बस माइनस कर दिया तो मेरे पास क्या आ गया, ट्वेंटी फोर पारी तक का Average आ गया, कितना आ गया, सिक्सटी फाइव आ गया। तो हमारा आंसर भी यही हो गया। ये लो question number sixty five is your right answer. Clear है कहानी? आप बोलोगे सर एकदम क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। लो साहब, धोनी ने 91 मैच में एक निश्चित औसत से कुछ रन बनाए, 92वें मैच में उसने 54 रन बनाए, जिससे उसका Average 0.75 कम हो गया। 92वीं पारी के बाद का औसत क्या है, धोनी द फिनिशर है ना, देखो उसका Average ही 120 से प्लस है हर किसी में है भाई साहब, फिनिश करके जाता था बंदा। चलिए 92वें मैच में उसने कितने रन बनाए, 54 रन बनाए, बहुत अच्छी बात है, बनाने दो, कुछ तो बनाए, जिससे उसका Average कितना हो गया, 0.75 कम हो गया। अब इसको फ्रैक्शन में लिखूँ तो क्या लिखूंगा, आप बोलोगे सर थ्री बाई फोर लिखोगे। हर मैच में three by four, three by four, three by four, three by four कम होता जा रहा है। कितने इनिंग्स खेले, कितने मैच खेले, आप बोलोगे सर उसने 92 इनिंग्स खेले हैं टोटल, तो 92 में कितना कम हो जाएगा, आप बोलोगे सर 92 में कितना कम हो गया, थ्री बाई फोर कर दिया, फोर से कितनी बार, 23 बार, 23 इंटू कितना हो गया, 69, यानी हर एक मैच में उसका 69 69 रन कम होता जा रहा है। अब आपको मैं अगर मैं बोलूँ कि उसका 69 69 रन कम होता जा रहा है, तो चौबीस, नाइन्टी वन भी पारी में इसका जो Average होगा वो ज़्यादा ही होगा, तभी तो बाद में इसने 54 रन बनाया इसलिए उसका Average कम हुआ। तो अगर मुझे क्या करना है, नाइन्टी वन पारी तक अगर आपको देखना है तो देखो उसने 54 रन बनाया 94 में, 91, 92 मैच में 54 रन बनाए। अगर वो 69 रन ज़्यादा बनाता तो हमारा जो Average आता वो कितना आ जाता, कौन सी पारी तक आ जाता, 91 पारी तक आ जाता। कितना आ जाता, आप बोलोगे सर 123 आ जाता। ये कौन सा Average आया, ये आया है आपका 91 पारी तक का, ठीक है। लेकिन आपसे क्या पूछा है, 92 पारी में उसका Average कितना है, के बाद Average कितना है। देखो कितने की कमी हुई, 0.75 की, 0.75 की कमी कर देना, कितना आ जाएगा, 122.25 is your right answer. एक लाइन के क्वेश्चंस होते हैं, बस आपका बेसिक बहुत अच्छा होना चाहिए। क्लियर है? चलिए साहब आगे बढ़े। राहुल द्रविड़ आ गया। राहुल ने बहत्तर पारियों में कुछ रन बनाए, अगली दो पारियों में उसने क्रमशः 54 और 36 रन बनाए, इसलिए उसका Average 3 रन कम हो गया। 74वीं पारी के बाद उसका Average क्या है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ट्राई करो एक बार। देखो क्या कह रहा है आपसे, एक बार बेसिक से समझाता हूँ फिर मेरा वाला अप्रोच बताऊंगा आपको। 72 पारी में कुछ रन बनाए, मुझे नहीं मालूम किस Average से बनाए, मैंने मान लिया एक्स की Average से बनाए, यानी टोटल रन कितने हो गए उसके, आप बोलोगे सर सेवेंटी टू एक्स हो गए, ठीक है। अब सेवेंटी टू एक्स रन बनाए उसने 72 पारी तक, उसके बाद उसने 73 में 54 रन बना दिए और 74 पारी में उसने 36 रन बना दी, ये टोटल रन आ गए, इसलिए उसका Average कितना हो गया, 3 रन कम हो गया। अब 3 रन कम हो गया, पहले Average कितना था, एक्स था, अब 3 रन कम हो गया। ये कब कम हुआ, कौन सी पारी पे, 74 पारी पे। तो बताओ ये टोटल हो गया क्या, अभी जब दोनों टोटल है तो इक्वल होने चाहिए। देखो कितना आ गया, सेवेंटी टू एक्स, फिफ्टी फोर और थर्टी सिक्स कितना हो गया, आप बोलोगे सर 90, इधर कितना हो गया सेवेंटी फोर एक्स, और इधर कितना हो गया सेवेंटी फोर इंटू थ्री करेंगे तो कितना आ जाएगा दो सौ बाईस आ जाएगा। ये इधर आ जाएगा दो सौ बाईस प्लस का हो जाएगा, कितना हो जाएगा आप बोलोगे सर ये हो गया तीन सौ बारह, ठीक है। इधर चला जाएगा माइनस का हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा। हमें एक्स की वैल्यू निकालनी कितना आ जाएगा आप बोलोगे सर वन फाइव सिक्स। अब ये x क्या है, ये x है कौन सा माना था हमने सेवेंटी टूवीं पारी तक का Average माना था वन फिफ्टी सिक्स, ये आया x की वैल्यू। लेकिन आपसे बोला सेवेंटी फोरवीं पारी के बाद Average निकालना है, तो देखो कितने रन कम हो रहा है, तीन रन कम हो रहा है, तो वन फिफ्टी सिक्स में से तीन माइनस कर देंगे, one fifty three is your right answer. तो अपना आंसर कितना आएगा वन फिफ्टी थ्री। ये आपका बेसिक हो गया एकदम कि हमें क्वेश्चन को ऐसे करना है। अब ध्यान से देखना, एक चीज़ बताना, वो फिफ्टी फोर रन बनाए उसने, ठीक है, प्लस थर्टी सिक्स रन बनाए, ये सेवेंटी थ्री में ये सेवेंटी, लेकिन इसका Average कम हो रहा है। अभी तीन रन कम हो रहा है, अभी जो तीन रन कम हो रहा है किसकी वजह से कम हो रहा है, इन दो पारियों की वजह से तो कम हो रहा है। तो Average अगर हमें इक्वल करना है तो सेवेंटी फोर पारियों में उसको तीन रन ज़्यादा बनाने पड़ेंगे। आप बोलोगे सर बिल्कुल सही बात है। और ये कितनी पारियों की वजह से हो रहा है, दो पारियों की वजह से हो रहा है, तो दो पारियों का हमने डिवाइड लगा दिया। अब देखो इधर कितना हो गया, आप बोलोगे सर नाइन्टी प्लस सेवेंटी फोर into three कितना हो गया तीन सौ बारह। सेम यही प्रोसेस तो हो रही है, कितना आ गया वन फिफ्टी सिक्स। ये कौन सा आया आपका सेवेंटी टूवीं पारी तक, लेकिन अगर आप सेवेंटी फोर के बाद जाना है तीन माइनस करना है, one fifty three is your right answer. यही तो प्रोसेस मैंने यहाँ करी है। ये सेवेंटी फोर इंटू थ्री क्या बता रहा है कि वो तीन रन ज़्यादा बनाता तो उसके Average पे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो हमें वही डेविएशन तो निकालना था। Fifty six, fifty four plus thirty six किया नाइन्टी, इधर कर दिया दो सौ बाईस, दोनों को ऐड कर दिया तीन सौ बारह बट्टे दो। इन दो पारियों को ऐसे तो इफेक्ट पड़ रहा था, कितना आ गया वन फिफ्टी सिक्स। लेकिन ये वन फिफ्टी सिक्स क्या है, ये है आपका सेवेंटी टू पारियों तक का। हमें कहाँ जाना है, सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी फोर पे जाना है, तो हमें तीन माइनस करना पड़ेगा। क्लियर कहानी आई बात समझ में? बढ़िया क्वेश्चन था। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। फिर से विराट कोहली आ गया। विराट का फोर्टी पारियों का Average कितना है, फिफ्टी रन है। उसका मैक्सिमम स्कोर न्यूनतम मिनिमम स्कोर से वन सेवेंटी टू ज़्यादा है। यदि इन दोनों पारियों को निकाल दिया जाए तो बाकी थर्टी एट इनिंग्स में उसका Average फोर्टी एट रन है। उसका अधिकतम, ठीक है, मैक्सिमम स्कोर क्या है? एज it is ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में, हर एग्जाम में आपको मिल जाएगा ये क्वेश्चन। कोई भी आप एग्जाम देने जाओ आपको ये क्वेश्चन एज it is मिल जाता है। कैसे करना है इस क्वेश्चन को देखना आप। अब आपने जैसे भी किया हो, पहले चालीस इंटू पचास करोगे, दो हज़ार निकालोगे, फिर इनको करोगे डिफरेंस फलाना डिमका माता फोड़ी नहीं करने की। क्या करना है अपने को, देखो एक चीज़ बताओ कि ये दो पारियां आपकी एक्सक्लूड हो रही हैं, यानी जा रही हैं, ठीक है। अगर वो पचास पचास रन लेके जाते तो Average पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। अब ये Average पचास से कितना कम हो रहा है, फोर्टी यानी दो कम हो रहा है, तो यानी वो कुछ ना कुछ ज़्यादा अपने साथ लेके गए। कितना ज़्यादा लेके गए वो भी आपको बताता हूँ। देखो एक चीज़ देखना, एक जना गया पचास रन तो लेके गया, दूसरा जना गया दूसरी पारी का पचास रन लेके गया, यानी ये सौ रन तो अपने साथ लेके ही गए हैं, ये तो कंफर्म है।
कोई अगर ये 100 रन नहीं लेके जाते तो Average आपका बढ़ जाता, तो यानी 100 रन तो ये लेके ही गए हैं, कंफर्म है। लेकिन अगर ये केवल 100 रन लेके जाते तो Average पे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई इंपैक्ट ही नहीं पड़ता, उतना ही रहता। लेकिन ये कुछ ना कुछ ज़्यादा लेके गए हैं, जिससे Average 50 से क्या हो रहा है 48, यानी कितना कम हो रहा है, दो कम हो रहा है, दो कम हो रहा है। तो एक चीज बताओ, हर एक पारी में दो कम हो रहा है तो कितनी पारी बची, 38 इनिंग्स बची। हर पारी में दो कम हो रहा है तो 38 पारी में कितना कम हो जाएगा, 76 कम हो जाएगा। ये लो साहब, यानी ये कितना हो गया आपका 176, यानी ये आपका क्या हुआ, हाईएस्ट प्लस लोएस्ट, इसकी वैल्यू कितनी आ गई आपके 176, इतने ज़्यादा वो अपने साथ लेके गए। अब बताओ हाईएस्ट माइनस लोएस्ट, इन दोनों की वैल्यू कितनी दे रखी है 172। अब देखना एक चीज़ समझना, अब आपको पूछ रहा है कि मैक्सिमम स्कोर पूछ रहा है, मैक्सिमम स्कोर जब आप करोगे ना आप, ये कट जाएगा। आपको इन दोनों में किसका डिवाइड लगाना है, टू का डिवाइड लगाना है ऐड करके। चाहो तो ऐसे कर लो, ये तो यहाँ डायरेक्ट एपी बन रही है, इन दोनों का आंसर कितना आ जाएगा, इनका बीच वाला नंबर कितना है 174। ये लो, ऐसे भी कर सकते हो, डायरेक्ट आंसर कितना आ गया 174, नहीं मान रहा मन, ये लो कर लो ऐसे। इधर कितना हो गया टू एच, इन दोनों को ऐड कर लो, कितना हो जाएगा इधर एट, इधर कितना हो जाएगा फोर, इधर कितना हो जाएगा थ्री, टू से डिवाइड लगा दो, कितना आ गया वन सेवन फोर। क्यों करना, हमें नई नई चीज़ें सीखनी चाहिए। तो आपका आंसर कितना आ गया 174। ये ध्यान रखना, ये 176 क्यों आए, क्योंकि अपने साथ वो कुछ एक्स्ट्रा रन ज़्यादा लेके गए, हर पारी के दो दो रन लेके गए, तो 38 पारी में कितने रन लेके गए 76, और 100 रन तो वो अपने साथ लेके ही गए थे। तो इस अप्रोच के साथ हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चुटकियों में क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आंसर आ गया, मज़ा आया तो लाइक करा करो वीडियो को, शेयर भी किया करो साहब, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं। जडेजा साहब आ गए, जड्डू भाई आ गए। जडेजा ने क्या बोला कि इसका जो Average है वो कितना है 24.4 रन पर विकेट है। अगले मैच में वह 26 रन देके 5 विकेट लेता है, जिससे उसका Average 0.4 रन कम हो जाता है। अंतिम मैच तक उसने कितने विकेट लिए, देखना एक बार। आप बॉलिंग बॉलिंग Average से क्या समझते हो? जैसे इसने बोल रखा है ना कि 12.4 रन देके एक विकेट लेता है, मतलब वो जब 12.4 रन दे देगा ना तब उसको एक विकेट मिलता है, ये होता है बॉलिंग Average. तो एक चीज़ बताना, उसका जो बॉलिंग Average है वो कितना है? आप बोलोगे सर 12.4 है। दो मेथड से बताऊंगा, एक आपके एलिगेशन से, ठीक है। जब वो 26 रन देके 5 विकेट देता है, 26 रन देके 5 विकेट लेता है, बताओ अब इसका बॉलिंग Average कितना हो गया? आप 26 में 5 का डिवाइड लगाओगे कितना आएगा? आप बोलोगे सर 5.2। ये सेकंड वाली कंडीशन हो गई, लेकिन एलिगेशन लगाने के लिए हमें बीच वाली कंडीशन भी पता होनी चाहिए। तो हमें क्या दे रखा है, उसका Average कितना होता है 0.4 कम हो जाता है, यानी पहले कितना था 12.4, 0.4 कम हो गया, यानी कितना हो गया 12 हो गया। क्लियर कहानी। अब इधर देखना, केवल एलिगेशन लगाना है, आंसर आ जाएगा। बहुत बढ़िया तरीका है। इधर देखो कितना बचेगा, आप बोलोगे सर इधर बचेगा 6.8, इधर कितना बचेगा, आप बोलोगे सर इधर बचेगा पॉइंट फोर, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट हो गया, इधर कितना बचेगा वन, इधर कितना बचेगा आप बोलोगे सर सेवनटीन। अब आपको देख रखा है छब्बीस रन देके पाँच विकेट लिए, विकेट्स आ रहे हैं तो वन की वैल्यू कितनी है, आप बोलोगे सर पाँच है, आपसे पूछा है तो सेवनटीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इंटू पाँच कर दोगे तो एट्टी फाइव हो जाएगा। अंतिम मैच तक उसने कितने विकेट लिए, पाँच और एट्टी फाइव कितने विकेट लिए, आप बोलोगे सर टोटल कितने विकेट ले लिए नाइन्टी। अगर आपसे पूछता कि भाई साहब उसने अंतिम मैच से पहले कितने विकेट लिए तो आपका आंसर कितना आता एट्टी फाइव। दोनों में डिफरेंस है, लेकिन उसने पूछा अंतिम मैच तक उसने कितने विकेट लिए, एट्टी फाइव प्लस फाइव कितना हो गया नाइन्टी। क्लियर कहानी समझ में आ गया। तो ये वाला तरीका किसका हो गया आपका, एलिगेशन का हो गया। अब अपन दूसरा डेविएशन यूज़ करते हैं, देखो कैसे डेविएशन में कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। एक चीज बताओ, आप इसका मतलब क्या समझ रहे हो, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था 12.4 रन देके एक विकेट लेता है, तो एक चीज बताओ पांच विकेट लेने में उसने कितने रन दिए? अगर एक विकेट लेने में वो 12.4 रन देता है तो पांच विकेट लेने में कितने रन दिए, तो five into twenty four, twelve point four करेंगे यानी कितना आ जाएगा, आप बोलोगे सर ये आ जाएगा 62, यानी उसको 62 रन देने पड़ेंगे। लेकिन उसने कितने रन दिए, उसने रन दिए केवल 26, यानी कितने रनों का फायदा हो गया, आप बोलोगे सर उसको फायदा हो गया 36 रनों का फायदा हो गया। ठीक है, अब इस 36 रन को मेंटेन कौन करेगा, 0.4 करेगा, तो 0.4, अब इसका डिवाइड लगा दिया, 0 से कितनी पॉइंट हटा दिया, इधर कितना हो गया 4, 4 से कितना 90। बताओ चुटकियों में क्वेश्चन सॉल्व, खत्म, टाटा बाय बाय। क्या किया, कुछ भी नहीं किया। हर एक विकेट के लिए वो 12.4 रन दे रहा था, तो 5 विकेट के लिए उसको कितने रन देने पड़ेंगे 62, लेकिन उसने रन कितने दिए 26, कितने रन बचा लिए 36। कौन मैनेज करेगा ये 0.4, डिवाइड लगा दिया, विकेट आ गया कितने 90, खत्म, टाटा बाय बाय। मजा आया? तो चाहे वो ऐसे करो चाहे ऐसे करो, अपन तो ऐसे ही करेंगे साहब, चुटकियों में आंसर आएगा। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन लेते हैं आज का और आपके Average का लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन आपको बोल रहा कि पहले 20 ओवर के दौरान एक टीम का Average 4.5 है, यदि मैच जीतने के लिए टीम को कुल 282 रन बनाने हो तो अगले 30 ओवरों के लिए प्रति ओवर रन रेट क्या होना चाहिए। देखो रन रेट आप समझते हो कि हर एक अगर 20 ओवर तक वो हर एक ओवर में 4.5, 4.5 की Average से रन बना रहे हैं, तो एक चीज बताओ उसने उन्होंने 20 ओवर तक कितने रन बना लिए, आप बोलोगे हर ओवर में 4.5 रन बनाने, कितने ओवर तक, 20 ओवर तक बना रहे हैं, तो 4.5 इंटू बीस करोगे यानी उसने 90 रन तो बना लिए। कब तक, 20 ओवर तक। अब एक चीज़ बताना उनको कितने रन बनाने हैं, आप बोलोगे सर 282 रन बनाने मैच जीतने के लिए, 90 रन वो बना चुके, तो कितने रन बचे, आप बोलोगे सर 192 रन और बनाने। क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था, सिंपल क्वेश्चन था। अब 192 रन कितने ओवर बनाने हैं, 30 ओवर में बनाने, तो यहाँ से Average ही तो निकालनी है कि किस Average से रन बनाए। तो ध्यान रखो एक बार काट दिया अपन ने, 3 से काट लो, इधर कितना हो गया 10, 3 से कितना काट लो 64, यानी 6.4 की Average से उनको रन बनाने हैं बाकी के तीन ओवरों, 30 ओवरों में। क्लियर, मजा आया? ऐसे कंसेप्ट आपने कहीं नहीं पढ़े होंगे, मज़ा आना चाहिए आपको, लेकिन रेडिएशन का यूज़ बहुत अच्छे से करना, समझ के करना, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।